हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? I hope आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग RRB Clerk का self given exam analysis discuss करने जा रहे हैं, फर्स्ट डे फोर्थ शिफ्ट का। दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि इस एग्ज़ाम में टोटल 80 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस 80 क्वेश्चन में से 40 क्वेश्चन रीजनिंग एबिलिटी के होते हैं और 40 क्वेश्चन क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के होते हैं। दोस्तों, आइए पहले हम लोग रीजनिंग एबिलिटी की बात करते हैं। फोर्थ शिफ्ट के रीजनिंग में अल्फ़ा न्यूमेरिक सीरीज के पाँच क्वेश्चन थे, डायरेक्शन डिस्टेंस के चार क्वेश्चन थे, इनइक्वालिटी के पाँच क्वेश्चन, वर्ड बेस्ड सीरीज जिसमें तीन तीन लेटर के पाँच वर्ड दिए होते हैं वो वाले पाँच क्वेश्चन थे, सिलोगिज्म के पाँच क्वेश्चन थे, मिसलेनियस से एक क्वेश्चन था, वो ये था कि एक वर्ड दिए हुए थे उनको उनको अल्फा अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करके राइट एंड से पांचवा वर्ड कौन सा होगा ये पूछा गया था। अब पजल वाली सेक्शन पे चलते हैं। पजल में टोटल तीन पजल पूछे गए थे। एक पजल था सर्कुलर सिटिंग अरेंजमेंट का जिसमें सेवन पर्सन बैठे हुए थे और इनसाइड फेस कर रहे थे। दूसरा पजल था डेजिग्नेशन बेस्ड पजल जिसमें टोटल सेवन पर्सन का डेजिग्नेशन दिया हुआ था और इस क्वेश्चन का खासियत यह था कि ये डेजिग्नेशन उल्टा रखे थे कि लोअर पोजीशन वाले को सबसे ऊपर रखे थे, उससे लोअर और सबसे हाईएस्ट पोजीशन वाले को सबसे नीचे रखे थे। Third puzzle exact floor based puzzle नहीं था, ये पजल कुछ इस टाइप का था कि सेवन पर्सन शॉपिंग के लिए जाते हैं, ए बी के बीच में तीन पर्सन जाता है एंड बी डी के बीच में दो पर्सन जाता है, जो फ्लोर पजल टाइप से ही सॉल्व हो रहा था, इसलिए मैंने फ्लोर बेस्ड पजल मेंशन किया है। अब चलते हैं क्वांट सेक्शन पे। क्वांट्स में पाँच क्वेश्चन नंबर सीरीज के थे, दस क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन के थे, दस क्वेश्चन अरिथमेटिक के थे। बाकी के पंद्रह क्वेश्चन डीआई से था। डीआई में टोटल तीन डीआई पूछा गया था। पहला डीआई लाइन ग्राफ से था जिस पे पाँच क्वेश्चन पूछे गए थे, ये डीआई कलर से रिलेटेड था। दूसरा डीआई टेबुलर डीआई था, इसके भी पांच क्वेश्चन पूछे गए थे। ये DI number of boundaries and number of sixes पे बेस्ड था। तीसरा डीआई था कैसलेट डीआई। अब हम लोग अटेम्प्ट की बात कर लेते हैं। मैं टोटल 68 ही अटेम्प्ट कर पाया। रीजनिंग में मैंने टोटल 40 अटेम्प्ट किया, वहीं क्वांट्स में मैं सिर्फ 28 ही अटेम्प्ट कर सका। एग्ज़ाम के लेवल की बात करूँ तो थर्ड एंड फोर्थ शिफ्ट का लेवल इजी टू मॉडरेट था। रीजनिंग सेक्शन इजी बोल सकते हैं, लेकिन क्वांट सेक्शन थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग था, इस वजह से मॉडरेट बोल सकते हैं। आप लोगों में से कुछ लोगों का एग्ज़ाम आज हो चुका है एंड कुछ लोगों का एग्ज़ाम थर्टीन एंड फोर्टीन को होना है। जिन लोगों का थर्टीन एंड फोर्टीन को एग्ज़ाम होना है उन लोगों के लिए ऑल the best. आप लोगों के पास अभी आठ दिन का टाइम है, आप लोग जम के मेहनत कीजिए, डेफिनेटली आपका एग्ज़ाम अच्छा होगा।
एंड जिनका एग्ज़ाम आज हो चुका है वो अपना अटेम्प्ट कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। Thank you, have a nice day.